नमस्कार दोस्तों, आपका मेरे चैनल herbs and spices में स्वागत है। आज हम बनाएँगे ओट्स के आटे से आलू प्याज के पकोड़े। यहाँ हमने आलू प्याज के पकौड़ों में बेसन को यूज़ नहीं करते हुए ओट्स के आटे को यूज़ किया है। ओट्स का आटा मैंने घर पर ही तैयार किया है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, वो मैंने कैसे घर पर ही बनाया। चलिए चलते हैं, बनाते हैं आलू प्याज के पकोड़े। इसमें मैंने सबसे पहले आलू ले लिया और प्याज को अच्छे से छील कर धोकर और आलू को इस तरह से बारीक टुकड़ों में छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। इसी तरह से प्याज को भी मैं छोटे छोटे टुकड़ों में, लंबे भी आप काट सकते हैं, लेकिन पतले पतले आप प्याज को कट कर लेंगे। ये देखिए, इस तरह मैंने प्याज को रफली चॉप्ड कर लिया है। ना ज़्यादा बारीक है और ना ही ज़्यादा मोटा है। कट करने के बाद इसमें मैंने बारीक कटा हुआ धनिया और बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड कर ली है। अगर आप मेथी या पालक ऐड करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। इसमें मैंने हाफ़ कप ओट्स का आटा लिया है और वन फोर्थ कप मैंने इसमें बेसन डाला है। यानी कि ओट्स का आटा मैंने इसमें ज़्यादा लिया है, बेसन को मैंने बहुत कम लिया है। इसमें मैं एक चम्मच धनिया पाउडर डालूँगी और हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें लाल मिर्च पाउडर डाली है। नमक आप अपने क्वांटिटी के हिसाब से डाल लेंगे। सबको अच्छे से मिला लेंगे। इसमें ज़्यादा पानी नहीं डालना, हल्का हल्का पानी डालकर आप इसे मिला लेंगे। देखिए, इस तरह का बैटर आपने इसमें रेडी करना है कि सारा जो ओट्स का आटा है वो हमारे आलू प्याज पर अच्छी तरह से लिपट जाए। ये देखिए, इस तरह से आपने तैयार करना है बैटर। कढ़ाई में मैंने सरसों का ऑयल गर्म करने के लिए रख दिया था। गर्म हो चुका है, अब हम इसमें तलने के लिए पकोड़े डालेंगे।
ओट्स के आटे के पकोड़े जो हैं वो बहुत ही खाने में टेस्टी लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं, क्योंकि ओट्स में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है तो वो हमारे लिए, हमारी पाचन शक्ति के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो अगर आप भी इसको ओट्स के आटों को आटे के पकोड़े को ज़रूर ट्राई करें। और मैं, मैंने तो अपने बच्चे, बेटे के टिफ़िन में ही ये पकोड़े बनाकर डालकर दिए थे, उसे बहुत टेस्टी लगे और ये बनते भी बहुत क्रिस्पी हैं और खाने में गरम गरम खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। कई बार मन भी हो जाता है कि बेसन के पकोड़े बनाने का मन नहीं है, वो खाने में बेसन थोड़ा भारी भी होता है और ओट्स का आटा जो है वो हल्का होता है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए पकोड़े बनकर तैयार हो गए हैं। इसे आप सॉस के साथ भी खा सकते हैं और धनिया पुदीने की चटनी के साथ भी खा सकते हैं, जैसा भी आप चाहें ऐसे खा लें इसको। ये देखिए ये देखिए रेडी हो गए हैं ओट्स के पकोड़े। इसी तरह से आप सारे पकोड़े रेडी कर लेंगे। ये देखिए खाने में बहुत ही स्वादिष्ट और आपको सभी को ही ये खाने में पसंद आएंगे और ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको मेरे ये पकोड़े की रेसिपी पसंद आई है, प्लीज़ मेरे चैनल herbs and spices को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नई नई रेसिपीज़ का आनंद लें। Thank you.